Hello Students, आज हम पढ़ने जा रहे हैं Unit No.1 DC Circuits, जिसके अंदर एक आखरी टॉपिक बचा है, जिसका नाम है Time Domain Analysis of First Order LR Circuit. तो मैं आशार रखता हूँ, आप PEN और COPY के साथ तयार होंगे, तो वीडियो की शुरुआत करते हैं. तो हमने पिछले वीडियो में यही टॉपिक पढ़ा था Time Domain Analysis वाला LR Circuit के लिए, लेकिन यह टॉपिक हमने तब किसके लिए पढ़ा था, हमने उसके लिए पढ़ा था, जब करंट ग्रो हो रहा हो. और इस वीडियो में हम यही टॉपिक पढ़ेंगे, जब करंट डीके हो रहा हो, यानि करंट कम हो रहा हो. तब जब करंट कम हो रहा है, तब वो कैसे कम हो रहा है, उसका हम स्टड़ी करेंगे, उसका हम equation derive करेंगे, तो उसको हम बोलेंगे Time Domain Analysis. तो सबसे पहले heading समझने ही कोशिश करेंगे, तो इसमें लिखा है LR circuit, LR circuit यानि ऐसा circuit के जिसके अंदर एक तो inductor हो, जिसका inductance L के बराबर हो, और एक resistance हो, series में connect किया हुआ, जिसका resistance R के बराबर हो, और दोनों को हम एक battery से connect कर देते हैं, VVolt की, और एक switch लगा देते हैं, open और close करने के लिए, तो इसको हम बोल देंगे LR circuit, ठीक है, अचा, अब first order circuit यानि क्या, तो आपको पता ही है, कि ऐसा circuit जिसमें एक ही device हो, जो energy को store कर सके, तो इसके अंदर ये जो resistance है, ये energy को store करने वाला नहीं, उसको खर्च देगा, तो बाकी बचा inductor, तो inductor क्या करेगा, ये energy को store करेगा, electrical energy को store करेगा, तो ये circuit के अंदर ये एक ही device है, जो energy को store करेगा, इसलिए इसको हम बोल देंगे, first order circuit, ठीक है, अचा, अब पिछले वीडियो में हमने क्या देखा था, हमने ये देखा था, कि जब ये switch close, हम just close कर रहे हैं, तब हम बोलेंगे T बराबर 0, अच्छा, जैसे समय बीचता गया, T बराबर T हुआ, तो current का value 0 से बढ़के I हो गया, ठीक है, पता है, अच्छा, फिर बोला के, जब अनन समय हो गया, T बराबर infinite हो गया, बहुत समय के बाद current जो flow हो रहा है, उसका value कैसा हो गया, maximum हो गया, ठीक है, ये पिछले वीडियो मे दिखा था, इसको हम बोलते थे, इसको हम क्या बोलते थे, growing current, यानि current का value क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, तो तब हमने I का equation derive किया था, आपको मालूम हो तो I is equal to क्या था, I am 1 minus E raise to minus R by L, R by L into T, ये था, तो अब ये वीडियो हम आगे बढ़ाएंगे यहां से, यानि इस वी करेंगे, तो हम ऐसा करेंगे, कि T बढ़ाबर infinite पे current का value तो maximum हो गया है, circuit में, यानि inductor में से I am current flow हो रहा है, ठीक है, तो हम ऐसा बोल देंगे, यहां पे, कि T बढ़ाबर 0 पे हम बोल देंगे, कि current का value कितना है, maximum है, यानि T बढ़ाबर 0 पे हम तुरंट क्या करने वाले है, यह जो battery है, यह जो battery है, बच्चो, इसको हटा देंगे, यानि पहले यह current ऐसे flow हो रहा था, कितना maximum current I am flow हो रहा था, ऐसे flow हो रहा था, बैटरी निकाल दी, T बढ़ाबर 0 पे हमने battery निकाली, जैसे बैटरी निकाली, बस निकालने की तयारी थी, लेकिन T बढ़ाबर infinite पे त current का value कम हो जाएगा, क्यों कम हो जाएगा, क्योंके battery तो है नहीं, तो current कहां से आएगा, current आएगा नहीं, तो current का value decrease हो जाएगा, और T बढ़ाबर infinite पे current 0 हो जाएगा, तो यह जो बच्चो, चीज है, इसको बोलते हैं क्या, decay current, यानि current कम हो रहा है, तो हम decay current का analysis करने वाले ह और यहाँ पे बच्चो हम derive करेंगे, I का equation, तो यह I का equation क्या हैगा, वो हम देखेंगे, तो यह सारी चीज जब मैं rub कर देता हूँ, आपको इतना याद रखना पड़ेगा क्या, T बढ़ाबर 0 पे क्या था, maximum current था, T बढ़ाबर T पे current का value कम हो गया है, ठीक, तो यह चीज म इतना, जैसे समय दीता, T बढ़ाबर T पे क्या हो गया, current का value घट गया, I हो गया, तो यहाँ पे current का value घट रहा है, कैसे घट रहा है, वो हम पढ़ेंगे, और वो जो हम पढ़ेंगे, जो equation डिराइव करेंगे, उसको बोल देंगे, time domain analysis for first order, LR, circuit किस के लिए, decay in current के लिए, अच्छा, अब दूसरी एक बात, important बात यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ, कि पहले वीडियो में हमने क्या देखा था, कि यह जो inductor था, यह inductor, इसमें से हमने जो current पास किया था, वो कैसा था, increasing current था, growing current था, ठीक है, अच्छा, increasing current था, तो मैंने बोला था, कि inductor अपने अ Hasil Christmas, plus minus, plus से हमेसा current आता था, ठीक है, अच्छा, अब यहाँ पे जो हमने इंडुक्टर लिया है, यह वला inductor, इसमें से कैसा current flow हो रहा है, maximum current से, खट रहा है, यानि यहाँल कैसा current जा रहा है, decreasing current, current decay हो रहा है, यानि इंडुक्टर में क्या हो रहा है, अब current decrease हो रहा है, current change ह हो रहा है यह इंड़क्टर कोई भी चेंज को बरदास्ट नहीं करेगा तो यह इंड़क्टर क्या करेगा यह चेंज को बरदास्ट नहीं करेगा तो एक करंट बनाएगा कौन सी डारेक्शन में यही डारेक्शन में यही डारेक्शन में यही डारेक्शन में यहां बोलेगा क किसी बना देंगे यहाँ पे battery हम यहाँ पे current कहां से निकालते हैं positive से यह negative प्लस minus यानि इस तरीके से यहाँ पे induced EMF produce होगा और induced EMF का value आपको मालूम है क्या होता है वो बच्चो L di by dt के बराबर यानि कि यहाँ से कैसा current जा रहा है decrease in current current का decay हो रहा है तो यहाँ पे decay हो रहा है बोला मैं तरेको decrease नहीं होने को दूँगा तरेको increase करूँगा यानि इस direction में current flow करवाएगा और battery का क्या हो जाएगा बैटरी का यह minus यह plus यह minus यह plus हो जाएगा बस इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है और इसका induced EMF यानि potential difference क्या हो जाएगा L di by dt के बराबर ठीक है अब यह चीज में रख कर देता हूं बस इतनी चीज अगर आपको समझ में आ गई तो आगे कुछ नहीं है अब हम क्या करेंगे यहाँ पर फिर से किश्च आफ वोल्टेज लो लगा देंगे तो किश्च आफ वोल्टेज लो क्या बोलता है कि summation of change in potential across a loop is always zero अच्छा इसके लिए एक loop consider करनी पड़ेगी तो loop हम current की direction में consider कर देंगे तो यह होगे हमारी loop अच्छा अब यहाँ हम battery तो है नहीं तो यहाँ दे start करेंगे यह loop का direction यह है यह direction में है यानि कि यह loop कहां से कहां जा रही है lower potential से higher पे यानि potential क्या हो रहा है gain हो रहा है potential बढ़ रहा है यानि plus sign मैंने l di by dt के बराबर ठीक है अच्छा बात सुनो ध्यान से loop के हिसाब से तो बराबर है कि minus तो प्लस गई यानि potential बढ़ा plus sign आ गया लेकिन है actually यह incorrect क्यों क्योंकि यहाँ पे बच्छो कौन सा current जा रहा है कटता हुआ current decay हो रहा है current घट रहा है यानि जो di by dt हो कट रहा है घ अच्छा यह बात आपको समझ में आ गई बाद में क्या करेंगे के current यहां से i आया तो यह loop का direction और current का direction रेजिस्टर में same तो potential drop तो minus potential कितना लेते थे ir के बराबर बाकि तो कुछ है नहीं तो इसको zero से equate कर देंगे ठीक है अच्छा बाद में क्या करेंगे minus ir को यहाँ ही देंगे हम फिर क्या कर सकते हैं इसको यहां पर देते हैं तो यह LDI by dt हो जाएगा अच्छा अब यह क्या करेंगे यहां पर जो minus r है उसको यहां ही रण देंगे divided by L कर देंगे यह i को वहां प्रेश देंगे सो यह हो जाएगा d i by i, ठीक है, अच्छा, अब कुछ नहीं करना, यहाँ पे रह गया d t, यहाँ पे d t रह गया, यह वाला d t, अच्छा, अब integration कर देंगे, तो integration of minus r by l d t is equals to integration of d i by i, अब limits लगाने ज़री है, तो यहाँ पे time है, अबने क्या बोला था, t बराबर zero time, t बराबर zero time पे current कितना था, current था maximum, यहाँ पे i m लिख दो, फिर t बराबर कितना था, t time, तो t बराबर t time ने current कितना, गट गया, इतना हो गया, i के बराबर हो गया, अब इसका integration minus r by l, resistance और inductors, तो हम्मेशा constant होते हैं, integration of zero to t, r l को निकाल दिया बाहर, 1 dt रहे गया है, और integration of यह क्या है, one upon i d i, यानि one upon x d i, उसका क्या होता है, ln x, तो यहाँ पे l n i बन जाएगा, limits लगा लो, i m i, चीक है, अच्छा, यहाँ तक समझना आ गया, आगे बढ लिमिट कौन सा है, zero से लेके t, zero से लेके t लगा जिया, is equals to, इसका क्या हो जाएगा, upper limit minus lower limit, तो यह हमारा ln, यह पूरा actually, ऐसे आप नहीं लिख सकते, इसका हो जाएगा, ln i हो जाएगा, तो यहाँ से ln i ऐसे लिखेंगे हम, ठीक है, so upper limit i है, so ln i minus ln i m हो जाएगा, ठीक है, अच्छा, फिर minus rl, upper limit t है, lower limit 0, so यहाँ पे सिर्फ बचा, t, which is equals to, अब यह minus में है, तो division में जाएगा, ln i by i m, ठीक है, अब दोरों साइड, anti-log ले लेंगे, तो यह निकल जाएगा, लेकिन यह e के power में चला जाएगा, e raise to rl, into t, which is equals to ln गया, i divided by i m, अब i को subject बना दो, r by l into t, तो यह हमारा हो गया answer, कि current जो है, ऐसे decrease कर रहा है, exponentially, अब यही चीश हम graph से भी समझ सकते हैं, तो यहाँ पे मैं graph बना देता हूँ, किसका versus किसका current जो है, वो समय के साथ कैसे घट रहा है, जिसको बोलेंगे time domain analysis, अच्छा, initially current कितना था, t बराबर zero time में, t बराबर zero time में maximum current, तो यहाँ पे मैं I m बोल दू, यह maximum current था, अच्छा, बाद में t बराबर t पे current गटा गया, यह t बराबर zero time में maximum गटा गया, गटे, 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 infinite पे zero हो जाएगा, अच्छा, अब यह equation पे से आपको एक term है, जो आपको मालूम है कौन सी, inductive time constant, term क define करना पड़ेगा, अब inductive time constant किसके बराबर होता है, L by R के बराबर, यह आपको मालूम है, चीक है, तो यह L by R का value tau ले लेंगे, चीक है, तो यहाँ पे क्या है, R by L है, तो R by L का value क्या हो जाएगा, one upon tau हो जाएगा, reciprocal इसका, तो यह value इसमें insert करेंगे, I is equal to I m, E raise to minus sign तो है R by L क्या था, one upon tau into T, तो S T, अब यहाँ पे क्या है, tau तो constant है, उसका कोई unit नहीं आएगा, यह क्या है, time इसका unit आएगा, जैसे कि minute, second, hour, अब आपने कभी भी कोई भी power पे unit तो सुना नहीं है, जैसे कि आप ऐसा नहीं बोल सकते, कि 2 raise to 3 minute, 2 raise to 3 hour, ऐसा तो आप कभी बोल न कि यह जो inductive time constant tau है, वो कोई एक समय के बराबर है, अब कौन से समय के बराबर है, वो बार में देख लेंगे, तो tau जो है, वो एक समय के बराबर है, तो tau बराबर T लेंगे इसमें, so I is equal to क्या लिखेंगे, I am e raise to minus 1 upon tau t के समय के बराबर, multiply with t, t से t, cancel हो गया, आगे बढ़ो, तो I is equal to, I am, यह कितना हो जाएगा, e raise to minus 1, so I is equal to, I am, यह 1 upon e हो जाएगा, 1 upon e खा value आपको याद है, कितना आता है, 0.37 क्या I am, तो यह जो time constant tau था, वो पांसा समय था, वो ऐसा समय था, कि जब current कम होता होता, 37% हो जाए उसके maximum current के value से, ठीक है, अब यही चीज, diagram से भी हम समझ सकते हैं, कैसे, हमने ले लिया, कोई time, tau, कोई एक समय है, कौन सा समय है, वो ऐसा समय है, कि जब यह पांट पे, यह पांट पे, मैं यह लिखोंगा, यह पांट पे, क्या I का value है, वो घर्टे घर्टे 0.37 हो जाए, उसके maximum value के बढ़ ठीक है, यानि, tau time में, tau time में, current कितना घर्टे चालेगा, उसके maximum value से 37% घर्टे चालेगा, तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं, कि inductive time constant is such time in which during decay in current, current is decreased up to 37% of its maximum value, तो यह आखरी topic था, इस chapter का, next video में हम यह topic के base पे numerical solve करेंगे, तो video करता हूँ, यहाँ ही समा, तो तब तक के लिए, read hard, work hard, thank you very much.